हेलो एवरीवन, तो देखिए आज हम बात करते हैं constant voltage source के बारे में, या फिर इसी को हम बोलते हैं ideal voltage source. ठीक है, तो constant voltage source कहो या फिर ideal voltage source कहो, इसमें होता क्या है कि जो वोल्टेज होती है वो कांस्टेंट होती है, चाहे कितना ही हम लोड को चेंज करें। मान लीजिए पहले दो ओहम का हमारे पास लोड था, फिर हमने चेंज किया फोर ओहम रखा, फिर सिक्स ओहम रखा, तो कितना ही हम लोड को चेंज करें, लोड के चेंज करने से करंट में चेंजिंग आएगा, मतलब करंट हमारे पास कम या ज़्यादा करेगी। लोड के चेंज करने से, लोड को अगर हम कम रखें या फिर ज़्यादा रखें, उसकी वजह से क्या होगा, करंट में वेरिएशन आएगा, करंट में चेंज आएगा, लेकिन जो वोल्टेज होगी वो कांस्टेंट रहेगी। ठीक है, तो इसको इस तरीके से समझते हैं। मान लीजिए फ्रेंड्स ये हमारे पास एक voltage source है, ठीक है, ये बीस वोल्ट का हमारे पास सोर्स है और इसका जो इंटरनल रेजिस्टेंस है उसको हम जीरो मानते हैं। क्या मानते हैं? जीरो मानते हैं, मतलब कोई भी इंटरनल रेजिस्टेंस नहीं है। तो क्या होगा कि जो टर्मिनल होगा, मान लीजिए ये ए टर्मिनल है और ये बी टर्मिनल है, यहां पर हमारे पास वोल्टेज कांस्टेंट रहेगी, मतलब बीस वोल्ट यहां पर अगर है तो बीस वोल्ट हमें यहां टर्मिनल पर भी बीस वोल्ट ही मिलेगी, कोई भी इसमें लॉस नहीं होगा। ठीक है, क्योंकि इंटरनल रेजिस्टेंस जीरो है, तो हमें जो यहां पर वोल्टेज है बीस वोल्ट अगर यहां पर है तो टर्मिनल पर भी हमें वही बीस वोल्ट ही मिलेगी, चाहे हम कितना ही लोड को यहां पर चेंज करें। देखिए यहां पर मान लीजिए पहले लोड रखा हमने दो ओहम का, ठीक है, अब दो ओहम का अगर हमने लोड रखा तो यहां पर वोल्टेज हमें पता है और रेजिस्टेंस भी हमें पता है, तो करंट निकल जाएगी कि भाई यहां से कितनी करंट फ्लो करेगी, है कि नहीं है, क्योंकि आई क्या होता है, आई होता है V by are, तो V हमें पता है बीस वोल्ट, तो बीस लिखेंगे डिवाइडेड बाय रेजिस्टेंस कितना रखा हमने, दो ओहम का, तो करंट कितनी मिली हमें, दस एम्पियर की हमें करंट मिलेगी। ठीक है, इस केस में हमें दस एम्पियर की करंट मिली। अब मान लीजिए कि यहां पर दो ओहम की जगह अब हम क्या करेंगे, पहले हमें मिला ना, इस केस में हमें दस एम्पियर की करंट मिली यहां से कि दस एम्पियर की करंट फ्लो करेगी सर्किट में। अब मान लीजिए कि हमने लोड को चेंज कर दिया, अब हमने लोड को रखा पांच ओहम, मतलब बढ़ा दिया हमने लोड को, हमने इंक्रीज कर दिया, तो क्या होगा, देखो करंट हो जाएगी V divided by R, तो V हमें पता है कि भाई बीस वोल्ट है, तो बीस लिखेंगे डिवाइडेड बाय रेजिस्टेंस कितना रखा हमने, रेजिस्टेंस रखा अभी पांच ओहम, तो यहां पर पांच लिखेंगे, तो क्या हो जाएगा, चार एम्पियर की हमें करंट मिलेगी। मतलब इस केस में जब हमने लोड को चेंज कर दिया, यहां पर दो ओहम की जगह पांच ओहम रखा, तो अब हमारे पास जो सर्किट से करंट फ्लो कर रही है वो कितनी है, फोर एम्पियर की है।
मतलब लोड को जब आप चेंज कर रहे हो ना तो करंट में भी चेंजिंग आ रहा है, लेकिन वोल्टेज यहाँ पर क्या होगी, वो कांस्टेंट होगी। देखिए वोल्टेज को निकालते हैं, V बराबर क्या होता है, I इंटू आर। तो पहले केस में देखो जब हमारे पास दो ओम का रेजिस्टेंस था तो हमें करंट क्या मिली, दस एम्पियर की, तो दस लिखेंगे, मल्टीप्लाई बाय रेजिस्टेंस क्या था तब, दो ओम, तो V हो जाएगा ट्वेंटी, दस दूने बीस वोल्ट, है कि नहीं है। देखो वोल्टेज क्या रह रहा है, कांस्टेंट रह रहा है, जो बीस वोल्ट यहां पर था वही बीस वोल्ट हमें यहां पर मिल रहा है। इसी तरीके से दूसरे केस में देखते हैं, जब हमारे पास जो करंट है वो फोर एम्पियर की मिली है तो V बराबर होता है I इंटू आर। तो I क्या है, फोर एम्पियर की यहां से फ्लो कर रही है ना, तो फोर लिखेंगे, मल्टीप्लाई बाय रेजिस्टेंस क्या रखा हमने, पांच ओम का रखा, तो पांच लिखेंगे। देखो पांच चौके बीस वोल्ट, है कि नहीं है भाई। कितना ही हम यहां से लोड को चेंज कर रहे हैं, चेंज करने से, लोड के चेंज करने से करंट में यहां पर चेंज आएगा, लेकिन हमारे पास जो वोल्टेज होती है वो यहां पर कांस्टेंट ही रहेगी, ठीक है। तो इसी को हम बोलते हैं constant voltage source या फिर ideal voltage source. इसमें क्या होता है कि जो वोल्टेज होती है वो कांस्टेंट रहती है, यानी कि यहां पर मेंटेन रहती है, ठीक है, वो चेंज नहीं होती है। तो वो आपने देखा। सो आई होप कि आपको ये क्लियर हो चुका होगा। So thank you very much.